Iran के सर्वोच्च नेता अयातुल्लाह अली Khamenei ने रविवार को कहा कि ISRAEL के हमले को ना तो बढ़ा चढ़ाकर पेश किया जाना चाहिए और ना ही कम करके आंका जाना चाहिए। हालांकि उन्होंने बदले की कार्रवाई का आह्वान नहीं किया। उन्होंने कहा कि Iran को ISRAEL की आक्रामकता का जवाब देने का पूरा अधिकार है। Khamenei ने और क्या कहा, बताते हैं आपको। Khamenei ने कहा कि ISRAEL की सरकार की गलतफहमियों को दूर किया जाना चाहिए। उन्हें ईरानी राष्ट्र और उसके युवाओं की ताकत, इच्छा शक्ति और पहल को समझाना जरूरी है। ये अधिकारियों पर निर्भर है कि वो ईरानी लोगों की शक्ति और इच्छा को इजरायली शासन तक कैसे पहुंचाए और इस देश के हितों को पूरा करने वाली कार्रवाई कैसे करें। Iran ने, आपको बता दें कि 26 अक्टूबर 2024 को ISRAEL को चेतावनी दे दी है कि वो अपनी सुरक्षा खुद करेगा। इसके बाद ISRAEL ने कहा कि अगर उसने जवाबी कार्रवाई की तो तेहरान को इसकी भारी कीमत चुकानी पड़ेगी। संयुक्त राज्य अमेरिका, जर्मनी और ब्रिटेन ने Iran से ये कहा कि युद्ध को और आगे ना बढ़ाएं। आईडीएफ के मुताबिक शनिवार सुबह इजरायली वायुसेना ने आईडीएफ के सहयोग से तीन चरणों में ये हमले किए और ये कार्रवाई 1 अक्टूबर 2024 को तेहरान बैलिस्टिक मिसाइल अटैक का बदला था। अल जजीरा के मुताबिक ईरानी मीडिया ने शनिवार को बताया कि इजरायली हवाई हमलों में कम से कम चार सैन्यकर्मी मारे गए और रडार सिस्टम क्षतिग्रस्त हो गए। अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी ने ये कहा है कि इजरायली हमले से Iran की परमाणु फैसिलिटी पर कोई असर नहीं पड़ा है। Iran की राजधानी तेहरान समेत उसके बाकी शहरों पर इजरायली हमले में कई बुनियादी ढांचों को जरूर नुकसान पहुंचा है और इस हमले में ईरानी सेना के चार जवानों की भी मौत हो गई है, जबकि कई लोग घायल हुए हैं। हालांकि Iran ने ISRAEL के इस हमले को बेहद मामूली और हल्का बताया। बावजूद Iran का कहना है कि ISRAEL के हमले भले ही हम पर कोई खास असर नहीं डाल पाए हों, लेकिन उनकी इस जुर्रत का बदला हम जरूर देंगे। इजरायली हमले के बाद से ही ईरान मिलिट्री की खतरनाक ट्वीट सामने आ रही है। इस बीच ईरान मिलिट्री ने फिर एक खतरनाक ट्वीट किया है, जिसके जरिए उन्होंने Iran में मौत की बाढ़, बारिश और तबाही मचाने वाला पैगाम भेजा है। Iran ने अपने ट्वीट में लिखा है कि शत्रु गड़गड़ाहट की तरह गर्जना करते थे और बिजली की तरह चमकते और उछलते थे, लेकिन अपने इन सभी दिखावे के बावजूद वो युद्ध में कमजोर और भयभीत साबित हुए। हालांकि हम तब तक कुछ नहीं बोलते जब तक हम कार्रवाई नहीं करते और जब तक हम बाढ़ नहीं लाते तब तक हम बारिश नहीं करते। Iran के इस ट्वीट का संदेश साफ है और इसी वजह से ISRAEL पर भीषण पलटवार की धमकी वो दे रहा है। Iran ने अपने इस ट्वीट में खतरनाक फतेह मिसाइल का वीडियो भी शेयर किया है, जिसमें एक लक्ष्य पर खौफनाक तबाही मचाते हुए दिखाया गया है।
अपने अगले ट्वीट में Iran की सेना ने फिर लिखा कि हालांकि Iran की शक्तिशाली वायु रक्षा प्रणालियों के कारण ISRAEL का Iran पर रात भर का हमला विफल हो गया, लेकिन Iran पर हमला करने की कार्रवाई के कारण हम इस आक्रामकता का तबाही मचाने वाला करारा जवाब देंगे। अपने इस ट्वीट में भी Iran की सेना ने अपने फाइटर जेट्स के साथ वायु सैनिकों का एक वीडियो शेयर किया है, जिसमें उसकी ताकत का प्रदर्शन देखने को मिलता है। इस वीडियो में Iran के सुप्रीम लीडर अली Khamenei को भी दिखाया गया है और इसमें Khamenei के निर्देश पर ईरानी सेना के हमलावर रुख को प्रदर्शित किया गया है, जिसमें उसकी खतरनाक मिसाइलें और हवा से बातें करते हुए तबाही मचाने वाले लड़ाकू विमान आसमान में मंडराते हुए दिख रहे हैं। Iran ने अपने मिसाइल जखीरों को भी इसमें प्रदर्शित कर दिया है और संदेश साफ-साफ दे रहा है Iran कि ISRAEL उसे हल्के में ना ले, क्योंकि वो इस हमले के भीषण पलटवार की तैयारी में है।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाएं और Facebook पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें। आठ मिलियन प्लस सब्सक्राइबर आपके इस भरोसे के लिए बहुत धन्यवाद।